नमस्कार दोस्तों, KK Exam Fight में आपका स्वागत है। कैसे हैं आप सभी? उम्मीद है आप सभी सही होंगे और आपकी sail, pgcil, DRDO आदि परीक्षाओं की तैयारी अच्छी चल रही होगी। दोस्तों, इन सभी परीक्षाओं को ध्यान में रखते हुए हमने electrician theory से कुछ महत्वपूर्ण प्रश्नों की सीरीज स्टार्ट की है, जो कि इस सीरीज में हमने सभी प्रश्नों को कवर किया है, सभी टॉपिक को कवर किया है। कोई ऐसा टॉपिक नहीं जो कि छूटा हो। चलिए आपका ज़्यादा टाइम न लेते हुए इन प्रश्नों की शुरुआत करते हैं। उससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, अगर आप चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों में शेयर जरूर करिए। वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक जरूर करना। चलिए, जैसा कि आज का हमारा प्रश्न है, यहाँ पर आप देख सकते हैं, दुर्घटनाएँ आमतौर पर निम्नलिखित कारकों में से किस कारण से होती हैं? सही उत्तर मशीन की गलती से, ये इसका सही उत्तर है। चलिए हम यहाँ पर देखते हैं कि और मान लो और किस कारण से दुर्घटनाएँ हो सकती हैं, जैसे कि असावधानी, अरुचि, जल्दबाजी, अज्ञानता, उत्सुकता, असुरक्षित हस्त औजार, अनुशासन की कमी, असुरक्षित पहनावा, ये सारी चीज़ों से आपकी दुर्घटनाएँ होती हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प दुर्घटना से बचने के लिए आवश्यक है? सही उत्तर आपका है जो कि मशीन के सुरक्षा नियमों का पालन करना राइट आंसर है। देखते हैं यहाँ पर और क्या-क्या बचाव हो सकते हैं जो कि यहाँ पर दिए गए, हम आपको बताना चाहेंगे। जैसे कि मशीन की सुरक्षा के नियमों का पालन करना, सुरक्षा चिन्हों को पोस्टर के रूप में लगाएं, प्रत्येक मशीन के पास मशीन की दुर्घटनाओं से संबंधित सावधानियों का चार्ट अवश्य लगाएं, आग बुझाने की रेत भरी बाल्टी आग बुझाने के यंत्र सही स्थान पर रखें और किसी भी मशीन को हाथ लगाने से पूर्व उसका अर्थिंग दोष अवश्य चेक करें। अगला है, अगला प्रश्न आपको दिया गया है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसा कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प बुनियादी सुरक्षा नियमों में से एक है? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर मशीन चलाने के दौरान कर्मचारी को सावधानी बरतनी चाहिए। Option number D right answer है। चलिए व्याख्या इसकी देख लेते हैं जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण व्याख्या है, यहाँ से आपके सवाल पूछे जाते हैं। जैसे कि सुरक्षा, बुनियादी सुरक्षा में एक है मशीन चलाने के दौरान कर्मचारी को सावधानी बरतनी चाहिए। सुरक्षा सावधानियां निम्न प्रकार की हैं, जैसे कि कार्यशाला में उपयुक्त पोशाक पहनकर ही जाएं, सुरक्षा संकेतों का पालन करें और प्रत्येक कार्य को सावधानी एवं लगन पूर्वक करें। अगला प्रश्न, निम्नलिखित, निम्नलिखित में से कौन सा रोधक पदार्थ कपास के टुकड़े के रासायनिक उपचार से बनाया गया है? सही उत्तर रासायनिक रीति से बनाया हुआ कृत्रिम चमड़ा यानी लेदराइट, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, जो कि यहाँ पर दिया गया है, यदि दो प्रतिरोध R1 और R2 एक वोल्टेज स्रोत V के टर्मिनलों के बीच श्रेणी क्रम में जुड़े हुए हैं तो R2 के टर्मिनलों के बीच वोल्टेज ड्रॉप ज्ञात करना है। जैसा कि यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा V R two upon R one plus R two, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं ये आपका फार्मूला होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, जो कि दिए गए परिपथ को दिए गए परिपथ के लिए किरचॉफ के धारा नियम का कौन सा समीकरण सही है। सही उत्तर आपका है, जो कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं। चलिए पहले इसे सॉल्व करते हैं, जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, यहाँ पर किरचॉफ का नियम लगाएंगे, जो कि यहाँ पर यहाँ से शुरुआत करेंगे V minus ten upon R one plus V upon R two plus V upon R three बराबर पाँच ये दिया गया है। फिर इसके बाद इसे सॉल्व कर करेंगे, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं प्रश्नानुसार V बटे आर टू बराबर दो एम्पियर, जो कि इस प्रकार यहाँ पर मान रखेंगे, मान रख के इसे सॉल्व करेंगे तो आपका यहाँ पर देख सकते हैं आपका यहाँ पर आंसर जो कि आ जाएगा, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं। चलिए यहाँ पर आपका ऑप्शन नंबर बी सही उत्तर होगा, option number B right answer है। चलिए कैलकुलेशन आप खुद से करना, जो कि हम अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो कि हमारा अगला प्रश्न दिया गया है, जैसे कि फाइल की लंबाई नापी जाती है, सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर सी पॉइंट से हील तक, ये इसका सही उत्तर है। और कुछ जानकारी देखते हैं, जैसा कि फाइल की लंबाई पॉइंट से हील तक नापी जाती है। सामान्यतः फाइल की लंबाई 10, 15, 20, 25, 30, 35 सेंटीमीटर तक होती है। अगला है चीजल की चीजल के निर्माण में प्रयुक्त धातु है, सही उत्तर है जो कि कार्बन, हाई कार्बन स्टील, ये इसका सही उत्तर है। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर, जैसे कि चीजल निर्माण में प्रयुक्त धातु हाई कार्बन स्टील है। चीजल की लंबाई सामान्यतः 10 सेंटीमीटर से 30 सेंटीमीटर तक होती है। विद्युत तार विद्युत कार के लिए दो प्रकार की चीजल आवश्यकता होती है, फार्मर चीजल तथा कोल्ड फ्लैट चीजल। इसका प्रयोग विभिन्न प्रकार की लकड़ी व माइका शीट तथा फिटिंग्स को आवश्यक आकार देने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न, उपयोग के पश्चात रेती तथा हेक्सा को क्या करते हैं? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि ब्रश से साफ करके रखना चाहिए, ये इसका सही उत्तर है। चलिए जैसा कि यहाँ पर हम देखते हैं रेती और हेक्सा का उपयोग करने के बाद ब्रश से साफ करके रखना चाहिए ताकि उसमें जंग या नमी की मात्रा ना रहे। रेती को कभी भी जल से नहीं धोना चाहिए तथा हेक्सा को सीधे फ्रेम टाइट कसना चाहिए और इसमें ग्रीस लगाकर रखना चाहिए जिससे कि जंग ना लगे। अगला प्रश्न, बरसात के दिनों में औजारों को जंग से बचाने के लिए क्या करना चाहिए? सही उत्तर आपका है जैसे कि ऑप्शन नंबर डी, उन पर मोबिल ऑयल या ग्रीस का महीन लेप कर देना चाहिए, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, हेक्सा ब्लेड तथा कारपेंटर सा ब्लेड के दांतों की सेटिंग करने का मुख्य कारण क्या है? सही उत्तर है कटिंग के समय घर्षण को कम करना राइट आंसर है। अगला प्रश्न, एक सर्किट में दो बिंदुओं पर वोल्टेज के अंतर को डेड डैश कहा जाता है। राइट आंसर है जैसे कि विभवांतर, ये इसका सही उत्तर है। पूरी जानकारी देख लेते हैं। जैसे कि सर्किट में दो बिंदुओं पर वोल्टेज के अंतर को विभवांतर कहा जाता है। विभवांतर का मात्रक वोल्ट होता है। परिपथ में धारा प्रवाह केवल तभी संभव है जब तक परिपथ में बंद अवस्था में हो। अगला प्रश्न, डेड डैश के लिए ईएमएफ के स्रोत की आवश्यकता होती है। राइट आंसर जो कि इलेक्ट्रॉनों को गति प्रदान करना, ये इसका सही उत्तर है। देखते हैं यहाँ पर जो कि विद्युत वाहक बल वह बल जिसके कारण इलेक्ट्रॉन गति करे ईएमएफ कहलाता है। विद्युत वाहक बल सेल बैटरी जनरेटर से प्राप्त किया जाता है। विद्युत वाहक बल विभवांतर तथा विभवांतर तीनों की इकाई वोल्ट होती है। इलेक्ट्रॉनों की दिशा धारा के विपरीत होती है। अगला प्रश्न, परिपथ सर्किट में इलेक्ट्रॉन को धकेलने वाले दाब को डेड डैश कहा जाता है। सही उत्तर आपका है जो कि ऑप्शन नंबर डी वोल्टेज कहते हैं, ये इसका सही उत्तर है। चलिए पूरी जानकारी यहाँ पर देखते हैं। जैसे कि सर्किट में इलेक्ट्रॉन को ढकेलने वाला दाब को वोल्टेज कहा जाता है। किसी भी परिपथ में धारा प्रचालन हेतु विभवांतर आवश्यक है। यदि किसी परिपथ में दो बिंदुओं के मध्य विभव समान है तो वहाँ पर प्रचा-, धारा प्रचालन संभव नहीं है। इसी कारण कुछ बैलेंस्ड परिपथों में विभव समान होने के कारण मध्य ब्रांच में धारा प्रवाह नहीं होता है। उदाहरण के लिए संतुलित ब्रिज के मध्य प्रतिरोध को खुला मान लिया जाता है, जो कि आप देखते ही होंगे ब्रिज रेक्टिफायर में यहाँ पर, जैसे कि आप देखे ही होंगे। अतः परिपथ में इलेक्ट्रॉन को धकेलने वाले दाब को विभव कहलाता है, जिसका मात्रक जो है वोल्ट होता है। अगला प्रश्न, विद्युत परिपथ में उत्तेजन बल का नाम लिखिए। सही उत्तर वोल्ट में ईएमएफ, ये इसका सही उत्तर है। जैसा कि वह बल जिसके कारण इलेक्ट्रॉन गति करे ईएमएफ कहलाता है। अतः विद्युत वाहक बल को उत्तेजन बल के नाम से भी जाना जाता है। अगला प्रश्न, कम दूरी पर रखे गए दो बराबर और विपरीत बिंदु बिंदु आवेश का क्या बनाते हैं? सही उत्तर आपका है जो कि विद्युत ध्रुव बनाते हैं, ये इसका राइट आंसर है। जैसे कि कम ध्रुव पर रखे गए दो बराबर व विपरीत बिंदु आवेश बिंदु ध्रुव बनाते हैं। असमान आवेश एक दूसरे को आकर्षित करते हैं, जबकि समान आवेश एक दूसरे को प्रतिकर्षित करते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, यदि 10 कूलाम का आवेश किसी इकाई लंबाई के चालक के 2 सेकंड में गुजरता है तो उस चालक का प्रतिरोध क्या होगा यदि उसके छोरों का विभवांतर 10 वोल्ट है। चलिए इसे कैलकुलेट करते हैं, जो कि यहाँ पर आपका टाइम दिया गया है, वोल्ट दिया गया है, फार्मूला आपका होता है, जैसे कि हम आपको बता दें आई बराबर क्यू अपान टी फार्मूला होता है, आप इसे ज़रूर याद रखें। क्यू का मान यहाँ पर कितना दिया गया है, जो कि यहाँ पर यहाँ पर आपको दिखा देते, जैसा कि यहाँ पर पहले देख लीजिए, जो कि क्यू दिया गया है, टी दिया गया है, वोल्ट दिया गया है। फार्मूला पहले हम धारा निकालेंगे, धारा निकालने के बाद फिर धारा आपकी पाँच एम्पियर आ जाएगी। फिर आ, हमें रजिस्टेंस निकालना है तो आर बराबर वी अपान आई होता है। यहाँ पर मान रख के भाग दे देंगे, आपका दो ओम सही उत्तर हो जाएगा, यानी ऑप्शन नंबर यहाँ पर ए सही उत्तर होगा। चलिए, उम्मीद आपको समझ में आ रहा होगा। चलिए अगला प्रश्न पर चलते हैं। अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, प्रतिरोध के तापमान में तापमान में प्रति ओम प्रति डिग्री सेंटीग्रेड वृद्धि को डैश डैश कहते हैं। सही उत्तर आपका हो जाएगा, जो कि धनात्मक ताप गुणांक कहते हैं, राइट आंसर है। यहाँ पर देख सकते हैं आप, प्रतिरोध में तापमान में प्रति डिग्री सेंटीग्रेड वृद्धि धनात्मक ताप गुणांक यानी पीटीसी कहते हैं। इसे अल्फा से प्रदर्शित करते हैं, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं, इसका फार्मूला भी आप जरूर देख लें। अगला प्रश्न, एक बीओटी की इकाई निम्नलिखित में किसके बराबर होती है? सही उत्तर एक हज़ार वाट घंटा राइट आंसर है, आप तो जानते ही होंगे। अगला प्रश्न, किसी विद्युत परिपथ में प्रतिरोधक का प्रयोग किस लिए किया जाता है? राइट आंसर है विद्युत प्रवाह का, विद्युत धारा का प्रवाह घटाने के लिए, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, अगर प्रतिरोधक में प्रयोग की गई वोल्टता एक परसेंट होती है और प्रतिरोधक, प्रतिरोध का मान एक प्रतिशत बढ़ता है तो प्रतिरोधक के शक्ति उपयोग के लिए उपयोग में लगभग कितना परिवर्तन होगा? चलिए इसका आपका जैसे कि यहाँ पर हम सॉल्यूशन दिखा देते हैं आपको, अगर आप इसे सॉल्व जरूर करेंगे। जैसे कि V बराबर आपका सौ वोल्ट दिया गया, R यानी रेजिस्टेंस आपका सौ दिया गया है। यहाँ पर फार्मूला आपका होता है P बराबर आई स्क्वायर आर। यहाँ पर फार्मूले पर मान रखेंगे, P का मान निकाल लेंगे, फिर इसके बाद यहाँ पर देख सकते हैं इतना आ गया। फिर इसके बाद इसमें इसमें दोनों का दोनों का मान निकाल के फिर डिफरेंस निकालेंगे तो आपका तीन प्रतिशत आ जाएगा, जो कि यहाँ पर option number C right answer होगा। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि 30 वोल्ट आपूर्ति के साथ सीरीज में जुड़े हुए एक किलो ओम, दो किलो ओम और सात किलो ओम प्रतिरोधों प्रतिरोधियों में सर्वत्र वोल्टेज ड्रॉप कितना होगा? इसका सही उत्तर आपका हो जाएगा, जो कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, पहले इसे सॉल्व करते हैं। जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं रजिस्टेंस तीनों सीरीज में जुड़े हुए हैं, तीनों को समानता जोड़ लेंगे, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं। फिर फार्मूले पर मान रखेंगे, आई बराबर वी अपान ए होता है, यहाँ पर वी का मान जो कि निकालेंगे, फिर इसी प्रकार वी टू का मान निकालेंगे, फिर इसके बाद वी थ्री का मान निकालेंगे। इस प्रकार देख सकते हैं आपका तीनों आ गए, ये यहाँ पर आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी तीन छः इक्कीस वोल्ट, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, जैसा कि सर्किट में खींचे गए कुल करंट का पता लगाइए। जैसा कि यहाँ पर सिंपल सा है, आप इन तो सभी का मान लो जोड़ लो, इस ये सीरीज में जोड़ लो, फिर इसके साथ फिर इसके साथ मान लो दोस्तों, फिर इसके साथ कैलकुलेशन कर लेंगे। जैसा कि यहाँ पर मैं आपको बता दूँ, तीनों सीरीज में जोड़ेंगे तो तीन दस तेरह पाँच अठारह, अठारह हो गया। फार्मूला होता है आई बराबर V upon R, V upon R होता है। फिर यहाँ पर मान रख के कैलकुलेशन कर लेंगे, आपका जीरो दशमलव पाँच मिली एम्पियर, यानी आपका ऑप्शन नंबर ई सही उत्तर हो जाएगा। चलिए, उम्मीद है आपको समझ में आ रहे होंगे ये सारे सवाल। अगला प्रश्न, एक्स एल पी केबल का अनुमानित प्रचालनात्मक तापमान क्या है? सही उत्तर आपका है, जैसे कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए नब्बे डिग्री सेल्सियस, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि एक्स एल पी केबल का अनुमानित प्रचालन तापमान नब्बे डिग्री होता है। इसका पूरा नाम जो है क्रॉस लिंक्ड पॉलीइथिलीन पॉलीथीन होता है, पॉलीइथिलीन होता है। अगला है, विद्युत ऊर्जा केबल में चालकता हेतु तांबा का प्रयोग डैश डैश के रूप में किया जाता है। राइट आंसर अनिलीन अनिलन के लिए किया जाता है, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, रोधक केबलों इंसुलेटेड केबल की संख्या जिन्हें इस्पात संवहनी स्टील कंड्यूट में खींचा जा सकता है डैश डैश द्वारा दी जाती है। राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि option number C I S सात सौ बत्तीस से लेकर उन्नीस सौ तिरासी, ये इसका सही उत्तर है। चलिए अगला प्रश्न, केबल किसी केबल के लिए तापरोधी पदार्थ में क्या होना चाहिए? सही उत्तर है आपका, जैसा कि हम आप पर को बता दें, यहाँ पर निम्न लागत, उच्च डाइलेक्ट्रिक शक्ति, उच्च यांत्रिक शक्ति, ये सभी होनी चाहिए, ये इसका राइट आंसर है। फिर से एक बार बता देते ताकि आपको याद हो जाए। जैसा कि यहाँ पर केबल की कीमत कम होनी चाहिए, उच्च डाइलेक्ट्रिक सामर्थ्य होनी चाहिए, उच्च यांत्रिक शक्ति होनी चाहिए, ये सारी गुण होने चाहिए। शुद्ध पानी किसका एक उदाहरण है? राइट आंसर आपका है जो कि विद्युत रोधी का उदाहरण है, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसा कि शुद्ध पानी में कोई मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं पाया जाता है, अतः यह एक कुचालक की भांति व्यवहार करता है। अशुद्ध पानी में मुक्त इलेक्ट्रॉन पाए जाने वाले के कारण यह एक चालक की भांति व्यवहार करता है। अगला प्रश्न, आजकल चालक के रूप में खूब प्रयोग की जाने वाली सस्ती धातु कौन सी है? एल्युमिनियम है, सभी को पता होगा, जो कि आप जानते ही होंगे। चलिए अगला प्रश्न आपका दिया गया है, जैसा कि आपका यहाँ पर देख सकते हैं, भारत में किसी आवासीय परिसर हेतु सामान्य शक्ति वितरण प्रणाली में दो फेजों के मध्य वोल्टता डैश डैश होती है। चलिए इसे देखते हैं, इसका सही उत्तर होगा दो फेजों के मध्य जो होती है 415 बोल सकते हैं, यहाँ पर 400 दिया गया है, सही उत्तर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपको दिया गया है जो कि तीन मूल विद्युतीय परिमाण क्या होते हैं। राइट आंसर है जैसे कि वोल्टेज, करंट, रेजिस्टेंस, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए यहाँ पर वोल्टेज के बारे में आपको थोड़ी जानकारी देते हैं। जैसे कि किन्हीं दो बिंदुओं के मध्य विभव के अंतर को विभवांतर कहते हैं। इसे वोल्टता मापी द्वारा मापा जाता है। और करंट किसे कहते हैं इसे भी आपको बता देते हैं। आवेश की प्रवाह की दर करंट होती है और इसे आई से प्रदर्शित करते हैं। इसका मात्रक जो है एम्पियर होता है। यहाँ पर वोल्ट लिखा होता है, ये गलत है। रेजिस्टेंस किसी ऐसी परिपथ में विद्युत धारा प्रवाह के लिए विद्यमान कुल अवरोध इम्पीडेंस या रेजिस्टेंस कहलाता है। अगला है अगला है आपका दिया गया है जो कि वे राशियां जो समय के साथ साइनुसोइडल बदलती रहती हैं क्या कहलाती हैं। सही उत्तर फेजर राशियां कहलाती हैं, ये इसका राइट आंसर है। जैसे कि प्रत्यावर्ती वोल्टता तथा धारा का परिमाण तथा दिशा को दर्शाने हेतु सरल रेखा को एक तीर एक तीर के साथ निरूपित किया जाता है। इस निरूपण को डैश डैश कहते हैं। राइट आंसर आपका है जो कि फेजर मात्रक, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसा कि प्रत्यावर्ती वोल्टता तथा धारा का परिमाण तथा दिशा को दर्शाने हेतु सरल रेखा को एक तीर के साथ निरूपित किया जाता है, इस निरूपण को फेजर मात्रक कहते हैं। अगला प्रश्न, परिमाण और दिशा को निरूपित करने के लिए प्रत्यावर्ती धाराओं और वोल्टताओं को ती, वोल्टताओं को तीर के सिरे वाली एक सीधी रेखा द्वारा दर्शाया जाता है। इस निरूपण को क्या कहा जाता है? राइट आंसर आपका है जो कि सदिश राशि कहते हैं, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए देख लेते हैं यहाँ पर अगला प्रश्न आपका जो कि यहाँ पर देख सकते हैं डेड डैश डेड डैश रूप के भिन्न प्रत्यावर्ती मात्रक को फेज के रूप में व्यक्त किया जाता है। राइट आंसर ज्यावक्री सही उत्तर होगा। एक बार फिर से आपको बताते हैं, ज्यावक्री रूप में भिन्न प्रत्यावर्ती मात्रक को फेज के रूप में व्यक्त किया जा सकता है। ज्या तरंग का प्रभावी मान एक दशमलव एक एक होता है तथा ज्या तरंग समय के सापेक्ष प्रतिक्षण परिवर्तित होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है जो कि यहाँ पर ए तथा बी बिंदुओं के बीच का प्रभावी प्रतिरोध कितना होगा। यहाँ पर देख सकते हैं दोनों को समांतर में जोड़ेंगे, फिर इन सभी के साथ सीरीज में जोड़ लेंगे, फिर इसके साथ समांतर में जोड़ लेंगे। इस प्रकार जोड़ के चलिए यहाँ पर आप देख सकते हैं, आप कैलकुलेशन जरूर करना। यहाँ पर हम सीधा आपको दिखा देते हैं, आप कैलकुलेशन कर लेना। इस प्रकार देख सकते हैं यहाँ पर सॉल्व करेंगे तो आपका यहाँ पर आ जाएगा आंसर, जैसे कि ऑप्शन नंबर बी एक राइट आंसर होगा। चलिए अगले प्रश्न की तरफ चलते हैं।
अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, जो कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, जैसा कि एक दस ओम प्रतिरोध को एक छः वोल्ट सेल के सेल से जोड़ा जाता है, जिसका आंतरिक प्रतिरोध दो ओम है और उस दस ओम प्रतिरोधक के आर पार की वोल्टता कितनी होगी। चलिए इसे सॉल्व करते हैं। जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, फार्मूला आपका जैसा कि आई बराबर वी अपान आर होता है। यहाँ पर आर आपका किसमें जुड़ा हुआ है, जैसे कि दस ओम के प्रतिरोधक छः छः सेल के साथ जोड़ा गया है, जो कि इसका आंतरिक प्रतिरोध दो ओम और दस ओम प्रतिरोधक के आर पार है, यानी दो और दस दोनों बारह हो गए। फार्मूला आपका होता है आई बराबर आई बराबर वी अपान आर, जो कि यहाँ पर वी का मान छः दिया गया है, यहाँ दोनों को इसको जोड़ देंगे तो आपका बारह हो जाएगा, भाग देंगे आपका जीरो दशमलव पाँच, यानी आपका यहाँ पर आ जाएगा आंसर सही उत्तर। इस फिर जीरो दशमलव पाँच आने के बाद फिर इसके साथ दोस्तों दस वाले के साथ गुणा कर देंगे तो आपका यहाँ पर आ जाएगा पाँच, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। चलिए यहाँ पर आप देख भी सकते हैं। अगला प्रश्न की तरफ चलते हैं, जो कि डेल्टा लोड वाले एक संतुलित थ्री फेज सिस्टम में यदि हम लाइन वोल्टेज को रेफरेंस फेज के रूप में फेज के रूप में वी आर वाई यानी दो सौ मान लेते हैं तो स्रोत वोल्टेज कितना होगा। चलिए इसे देखते हैं। जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, यहाँ पर आपका आंसर हो जाएगा, जैसा कि यहाँ पर आप समझ सकते हैं आपका right answer option number C दो सौ छोटा है, यानी ये आपका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न अगला आपका दिया गया है, जो कि इस प्रकार देख सकते हैं, एक संतुलित थ्री फेज प्रणाली के लिए शून्य अनुक्रम घटकों का मान क्या होगा। राइट आंसर आपका हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर ए शून्य होगा, राइट आंसर है। जैसे कि संतुलित थ्री फेज प्रणाली में शून्य अनुक्रम घटकों का मान शून्य होता है, संतुलित थ्री फेज प्रणाली में न्यूट्रल से धारा का मान भी शून्य होता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से किस विधि में थ्री फेज सप्लाई को एक और थ्री फेज सप्लाई के साथ साथ सिंगल फेज सप्लाई से जुड़ सकती है? राइट आंसर आपका है, जो कि स्टार कनेक्शन में, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए एक बार फिर से आपको बताते हैं, स्टार कनेक्शन में थ्री फेज सप्लाई एवं सिंगल फेज सप्लाई के साथ जुड़ सकती है, क्योंकि स्टार कनेक्शन में न्यूट्रल होता है, जिससे कि थ्री फेज एवं सिंगल फेज सप्लाई के साथ आसानी से जुड़ सकती है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन से संयोजन में उभयनिष्ठ उदासीन बिंदु होते हैं? राइट आंसर आपका है, जो कि स्टार होते हैं, सही उत्तर होगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर न्यूट्रल सदैव स्टार कनेक्शन से प्राप्त किया जाता है, जो कि अनबैलेंस्ड लोड की अतिरिक्त धारा को प्रवाह करता है। न्यूट्रल हेतु डिस्ट्रीब्यूशन में ट्रांसफार्मर को द्वितीयक सिरा स्टार संयोजित किया जाता है। अगला प्रश्न, तीन फ़ेज़ स्टार कनेक्टेड चार तार प्रणाली संतुलित भार में निष्क्रिय धारा, निष्क्रिय अवस्था में धारा का मान कितना होगा? राइट आंसर आपका है जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी शून्य होगा, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए, जैसा कि हम देखते हैं तीन फ़ेज़ स्टार कनेक्टेड तार, चार तार प्रणाली संतुलित भार में निष्क्रिय अवस्था में धारा का मान शून्य होता है। न्यूट्रल की उपस्थिति स्टार कनेक्शन को वितरण प्रणाली के लिए उपयुक्त बनाती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है जो कि किस सर्किट, किस प्रकार के सर्किट ब्रेकर में उच्च दबाव वाले एयर ब्लास्ट का उपयोग आर्क बुझाने वाले माध्यम के रूप में किया जाता है। राइट आंसर आपका है जो कि यहाँ पर एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर, ये इसका राइट आंसर होगा। जैसे कि एयर ब्लास्ट सर्किट ब्रेकर में आर्क बुझाने वाले माध्यम के रूप में उच्च दबाव वाले एयर ब्लास्ट का उपयोग किया जाता है। इसका डिजाइन 6.6 किलो वोल्ट से लेकर 132 किलो वोल्ट तथा 400 किलो वोल्ट से लेकर 750 किलो वोल्ट तक वोल्टता तक पर 750 किलो वोल्ट से अधिक वियोजन क्षमता के लिए किया जाता है। और इसमें वायु का दाब 85 से लेकर 175 किलोग्राम सेंटी स्क्वायर सेंटीमीटर स्क्वायर रखा जाता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है जो कि निम्न में से कौन सा कम वोल्टेज फ्यूज का एक उदाहरण है। राइट आंसर जो कि ड्रॉप आउट प्रकार के फ्यूज, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए देख लेते हैं। जैसा कि ड्रॉप आउट प्रकार के फ्यूज कम वोल्टेज फ्यूज का उदाहरण है। इस फ्यूज का उपयोग आउटडोर ट्रांसफार्मर की सुरक्षा के लिए किया जाता है और यह फ्यूज और आउटडोर आइसोलेटर का संयोजन होता है जो पोल होता है। फ्यूज एक सुरक्षा युक्ति है जो किसी वैद्युत परिपथ की शॉर्ट सर्किट अथवा ओवरलोड से सुरक्षा प्रदान करती है। यह केवल फेज तार के सीरीज में लगाया जाता है, आप इसे जरूर याद रखें। अगला है, निम्नलिखित में से कौन फ्यूज तत्व की विशेषता नहीं है? सही उत्तर जैसा कि यहाँ पर कम कंडक्टिविटी ये आपकी विशेषता नहीं है, बाकी आपकी कम मेल्टिंग पॉइंट होना चाहिए, ऑक्सीकरण से ऑक्सीकरण से प्रभावित नहीं होना चाहिए और कम ओमिक नुकसान, ये सभी होना चाहिए। यानी आपका option number B right answer है। फिर से पूरी जानकारी देख लेते हैं फ्यूज के बारे में, काफ़ी महत्वपूर्ण होता है, यहाँ से काफ़ी प्रश्न आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं। जैसा कि फ्यूज के बारे में निम्न विशेषताएं होती हैं जो कि फ्यूज तार की चालकता उच्च होनी चाहिए और गलनांक बिंदु तथा ओमिक हानि कम होना चाहिए, ऑक्सीकरण से प्रभावित नहीं होना चाहिए, कम कीमत होनी चाहिए। फ्यूज तत्व के रूप में टिन, लेड, एल्युमिनियम, चांदी आदि तत्वों का प्रयोग किया जाना चाहिए। ये सारे गुण होने चाहिए आपके फ्यूज में। अगला है, जैसा कि निम्नलिखित में से किस प्रणाली में बैटरी की आवश्यकता नहीं होती है? राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर हम आपको बता दें option number C electronics ballast, ये इसका सही उत्तर होगा।
जैसा कि इलेक्ट्रॉनिक ब्लास्ट में बैटरी की आवश्यकता नहीं होती है, यह ब्लास्ट ट्यूब ट्यूबलाइट के साथ प्रयुक्त होती है। यह ब्लास्ट स्वप्रेरण के सिद्धांत पर कार्य करता है। ये इसकी पूरी व्याख्या थी। जैसा कि ईंधन सेल में यदि ए प्रकार की ऊर्जा को सीधे बी प्रकार की ऊर्जा में परिवर्तित किया जाए तो क्या होगा? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर डी, जैसा कि ए रासायनिक है, बी विद्युत है, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, जैसे कि सेल मुख्यतः रासायनिक ऊर्जा और विद्युत ऊर्जा, रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करते हैं। सेल मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, पहला प्राथमिक सेल, दूसरा द्वितीयक सेल होता है। अगला प्रश्न, कम्यूटेटर हेतु यूपीएस में हमें किस प्रकार की बैटरी का उपयोग करते हैं? राइट आंसर जो कि option number A lead acid battery, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं, जो कि यहाँ पर पहले इसकी व्याख्या देख लेते हैं। जैसा कि यूपीएस का पूरा नाम होता है अनट्रिप्ड पावर सप्लाई का, अनट्रिप्ड पावर सप्लाई होती है। इसका प्रयोग अनुरक्षण मुक्त बैटरी के लिए किया जाता है। यह मूल रूप से बैटरी युक्त इन्वर्टर है जो पीसी सर्वर आदि में काम में आता है। एस एल आई और बैटरी में एस एल और आई का सम, मतलब क्या है? राइट आंसर आपका है जो कि option number A starting lighting ignition, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसा कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, स्टार्टिंग लाइटिंग इग्निशन होता है, अर्थात इसमें स्टार्टिंग प्रचालन करना, लाइटिंग रोशनी करना, इग्निशन प्रारंभ करना, इसका मतलब होता है। अगला है, निम्नलिखित द्रवों में से किस द्रव के द्रव में विद्युत का चालन होता है? राइट आंसर आपका है जो कि खारा पानी, ये इसका राइट आंसर है। अगला है, लैपटॉप बैटरी पैक के लिए किस प्रकार के सेल का उपयोग किया जाता है? सही उत्तर लिथियम आयन, ये इसका सही उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर। जैसा कि लैपटॉप बैटरी पैक के लिए लिथियम आयन सेल का उपयोग किया जाता है। लिथियम सेल की वोल्टता 2.5 और 3.6 वोल्ट के बीच में होती है। इस सेल का जीवन काल 10 वर्ष तक होता है। लिथियम सेल माइनस पचास डिग्री सेल्सियस से लेकर पचहत्तर डिग्री सेल्सियस ताप परास पर कार्य कर सकते हैं। अगला है, लोड सेल का प्रयोग डेड डैश के मापन हेतु किया जाता है। सही उत्तर भार, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला है, अगला प्रश्न आपका दिया गया है, यदि बैटरी का बाह्य प्रतिरोध आंतरिक प्रतिरोध की तुलना में काफ़ी बड़ा है तो सर्वोत्तम वर्गीकरण पद्धति होगी। सही उत्तर श्रेणीक्रम, ये इसका सही उत्तर होगा।
चलिए देख लेते हैं यहाँ पर पूरी जानकारी। जैसे कि यदि बैटरी का बाह्य प्रतिरोध आंतरिक प्रतिरोध की तुलना में काफ़ी बड़ा है तो सर्वोत्तम वर्गीकरण श्रेणी क्रम में होगी, क्योंकि समांतर में जोड़ने पर समतुल्य प्रतिरोध और भी कम हो जाएगा और धारा का मान भी प्राप्त होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन सेलों में से प्रत्येक का विद्युत वाहक बल ई तथा प्रतिरोध आर है। इन्हें प्रतिरोधक आर के साथ समांतर क्रम में संयोजित किया गया है, अतः संयोजन में प्रवाहित धारा का मान निम्नलिखित में से किसके बराबर होगा? सही उत्तर जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं थ्री ई बटे थ्री आर प्लस आर, ये इसका सही उत्तर होगा। जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं तीन सेलों में प्रत्येक का विद्युत वाहक बल ई तथा प्रतिरोध आर, इन्हें प्रतिरोधक आर के साथ समांतर में संयोजित किया जाता है तो संयोजन में प्रवाहित धारा यहाँ पर देख सकते हैं फार्मूला आपका दिया गया है। अगला प्रश्न, क्रोमियम प्लेटिंग में एनोड किस पदार्थ का बना होता है? सीसा का बना होता है, ये इसका सही उत्तर होगा। पूरी जानकारी क्रोमियम प्लेट के बारे में देखते हैं, जो कि क्रोमियम प्लेट में सीसा मिश्र धातु का एनोड प्रयोग किया जाता है। इसमें दो कार्य होते हैं, प्रथम धनात्मक इलेक्ट्रोड का कार्य तथा दूसरा घोल संतोषजनक बनाए रखना, जिससे यह ट्रिवेलेंट क्रोम को पुनः ऑक्सीकृत करके क्रोम अम्ल में बदल देते हैं। कॉपर प्लेटिंग सीसे को छिद्र मुक्त प्लेटों पर ताम्र लेप कर बनाए गए एनोड का प्रयोग किया जाता है। सिल्वर प्लेटिंग में परिष्कृत चांदी निन्यानवे दशमलव निन्यानवे शुद्ध के तापानुस्वीतित एनोड का प्रयोग किए जाते हैं। निकल प्लेटिंग में निकल के अंडाकार एनोड का प्रयोग किया जाता है। अगला प्रश्न, और दोस्तों उम्मीद है आपको हमारा पढ़ाया हुआ पसंद आ रहा होगा। अगर पढ़ाया हुआ पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक जरूर करें। विलयन में विद्युत धारा को प्रवाहित कर लवण के पतले विलयन से धातु को प्राप्त करने की प्रक्रिया को डेड डैश कहते हैं, इलेक्ट्रोविनिंग कर कहते हैं। ये इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि वर्कशॉप में भारी सामान उठाते समय निम्नलिखित भार शरीर के किस अंग पर होना चाहिए? पैरों पर होना चाहिए, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न आपको दिखा देते हैं, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं निम्नलिखित में से कौन सा कार्य स्थल सुरक्षा का भाग है? सही उत्तर कलर कोड, ये इसका राइट आंसर है। कलर कोड की सहायता से निषेधात्मक आवश्यक तथा चेतावनी चिन्हों की जानकारी कलर कोड के माध्यम से दी जाती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसा कि यहाँ पर दिया गया है। यहाँ पर पहले पूरी इसकी व्याख्या देख लेते हैं। विद्युत उपकरणों का उपयोग करते समय विशेषकर नग्न तारों पर ध्यान रखना चाहिए। किसी भी नग्न तारों को नहीं पकड़ना चाहिए, क्योंकि नग्न तार पर इंसुलेशन की अनुपस्थिति विद्युत धारा आसानी से हाथ के अनुदिश कम प्रतिरोध मार्ग प्रदान करती है, जो दुर्घटना का कारण बनती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, जैसा कि आई ई नियमों का उद्देश्य क्या है? सही उत्तर आपका है जो कि सुरक्षा और संरक्षा के लिए, ये इसका सही उत्तर है। जैसे कि इंडियन इलेक्ट्रिसिटी नियम के उद्देश्य विद्युत क्षेत्र सुरक्षा और संरक्षण प्रदान करना। इंडियन इलेक्ट्रिसिटी नियम के अंतर्गत विद्युत संबंधी सभी प्रकार की सुविधा तथा संरक्षण प्रदान करने के लिए इन नियमों का पालन आवश्यक है। अगला है, सूचनात्मक चिन्ह का परिदृश्य रंग होता है। सही उत्तर आपका है जो कि हरा होता है, ये इसका सही उत्तर होगा। यहाँ पर हम आपको बताते हैं जो कि आपका दिया गया इनकी आकृति वर्गाकार होती है, हरे पर्दे पर सफ़ेद संकेत होता है, यह सुरक्षा की सूचनाएं इंगित करता है। अगला प्रश्न, सूचनात्मक चिन्ह का आकार डैश डैश होता है। राइट आंसर आपका है जो कि वर्गाकार होता है, ये इसका सही उत्तर होगा। और हम आपको बताते हैं जैसे कि सूचनात्मक आकार वर्गाकार होते हैं, हरे पर्दे पर श्वेत संकेत एवं निषेधात्मक चिन्ह, वृत्तीय आकार किनारा लाल एवं ब्रश बार एवं आवश्यक चिन्ह, वृत्तीय एवं नीले पर श्वेत संकेत एवं चेतावनी चिन्ह, त्रिकोणीय रंग पीले पर्दे काले बॉर्डर पर संकेत होते हैं। अगला प्रश्न, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम में तर्जनी अंगुली इंगित करती है। सही उत्तर चुंबकीय क्षेत्र को इंगित करती है, ये इसका राइट आंसर होगा। जैसे कि फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम में तर्जनी विद्युत अंगुली क्षेत्र प्रदर्शित करती है तथा अंगूठा बल को प्रदर्शित करता है, जबकि मध्यमा अंगुली धारा को प्रदर्शित करती है। यह नियम वैद्युत मोटर हेतु प्रयोग होता है तथा दाएं हाथ का नियम वैद्युत जनरेटर हेतु प्रयोग होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया एक विद्युत वाहक बल स्थैतिक प्रेरित विद्युत वाहक बल होता है। सही उत्तर आपका है जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए, जब कुंडली से जुड़ जुड़कर फ्लक्स परिवर्तित को हो, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसा कि एक विद्युत वाहक बल स्थैतिक प्रेरित ईएमएफ होता है, जब चालक स्थिर हो तो उससे संबंध फ्लक्स में परिवर्तन होता है। यह चालक फैराडे के नियम फैराडे का नियम है, फ्लक्स काटे या फ्लक्स में परिवर्तन हो तभी कॉइल में ईएमएफ प्रेरित होगा, अन्यथा नहीं होगा। अगला प्रश्न, फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम का उपयोग किसे ज्ञात करने के लिए किया जाता है? सही उत्तर आपका है जो कि चुंबकीय क्षेत्र में चालक को ले जाने वाली धारा की गति की दिशा को, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए यहाँ पर हम देख लेते हैं पूरी जानकारी। फ्लेमिंग के बाएं हाथ के नियम चुंबकीय क्षेत्र में चालक में जाने वाली धारा की गति की दिशा ज्ञात करने में होता है। यह डीसी मोटर हेतु प्रयोग किया जाता है। इस तथा इस नियम से चालक तार पर लगने वाले बल की दिशा ज्ञात की जाती है। अगला है, विद्युत चुंबक में क्रोड के रूप में इस्तेमाल होता है। सही उत्तर आपका है जो कि मृदु लोहा, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसा कि देख लेते हैं, विद्युत चुंबक में क्रोड के रूप में इस्तेमाल मृदु लोहा होता है। विद्युत धारा के प्रवाह के कारण किसी चालक के चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र का पैदा होना विद्युत चुंबक कहलाता है। अगला प्रश्न, स्थायी चुंबक को जब दो भागों में तोड़ा जाता है तब क्या होता है? प्रत्येक भाग में एक दक्षिणी ध्रुव और एक उत्तरी ध्रुव होगा, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला है, अगला आपका प्रश्न दिया गया है, तार के मानक गेज की सीमा डैश डैश है। सही उत्तर जीरो से छत्तीस एस डब्ल्यू जी, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसा कि यहाँ पर एस डब्ल्यू जी का मतलब स्टैंडर्ड वायर गेज होता है और जैसे कि तार के मानक गेज की सीमा जो है जीरो से छत्तीस एस डब्ल्यू जी होती है। जैसे एस डब्ल्यू जी का मान बढ़ता है वैसे वैसे एस डब्ल्यू जी का व्यास मान घटता है। अगला प्रश्न, थिन एस डब्ल्यू जी की व्यास की तुल्यकालिक मान क्या होगा? सही उत्तर आपका है जो कि यहाँ पर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी छः दशमलव चार जीरो जीरो आठ एम एम, ये इसका सही उत्तर होगा, आप इसे याद रख लीजिए। अगला प्रश्न, दो दो एस डब्ल्यू जी का तार किसके व्यास के बराबर होता है? सही उत्तर है जो कि सात दशमलव जीरो एक, ये इसका राइट आंसर है। जैसा कि यहाँ पर हमने आपको बता दिया स्टैंडर्ड वायर गेज एस डब्ल्यू जी का पूरा नाम होता है। अगला है, दिए गए विकल्पों में सबसे छोटी तार गेज की पहचान करना है आपको। जैसा कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए चालीस, ये इसका सही उत्तर होगा। अभी हमने बताया जैसे कि इसका जैसे कि इसका जैसे जैसे इसका व्यास घटेगा तो इसकी गेज बढ़ेगी, वही इस यहाँ पर नियम लागू होता है। जैसा कि अनुसार सबसे छोटे तार की गेज की संख्या चालीस है, जिसके गेज की संख्या ज़्यादा होगी उसका व्यास उतना ही कम होगा। अगला है, एस डब्ल्यू जी बाईस वायर एम एम में समानता व्यास होगा। सही उत्तर आपका है जो कि ऑप्शन नंबर सी जीरो दशमलव सात एक एक, ये इसका राइट आंसर है। पदार्थ मृदु होने के कारण विकृत हो जाने की वजह से एस डब्ल्यू जी इस्तेमाल से किस वायर को मापा नहीं जा सकता? राइट आंसर जो कि ऑप्शन नंबर बी एल्युमिनियम, ये इसका सही उत्तर होगा। बाकी तांबा, इस्पात, रजत, टंगस्टन ये सभी होते हैं। चलिए, जैसा कि एस डब्ल्यू जी का जीरो व्यास में डेड डैश के बराबर होता है, सही उत्तर आठ दशमलव दो तीन एम एम, ये इसका सही उत्तर होगा। अमेरिकन वायर गेज यानी ए डब्ल्यू जी में तार के व्यास को डेड डैश में दर्शाया जाता है, सही उत्तर मिल्स में दर्शाते हैं, ये इसका राइट आंसर होगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है जो कि आपको यहाँ पर प्रत्यावर्ती धारा उत्पादक इस सिद्धांत पर कार्य करता है, आपको बताना है। जैसा कि फैराडे के नियम पर ये कार्य करता है, ये इसका सही उत्तर होगा। यहाँ पर देख लेते हैं प्रत्यावर्ती धारा जो है फैराडे के नियम पर कार्य करते हैं। जैसा कि प्रथम नियम फैराडे का, जब किसी परिपथ में कुंडली परिपथ या कुंडली से संलग्न चुंबकीय परिवर्तन होता है तो परिपथ या कुंडली में विद्युत वाहक बल प्रेरित होता है। दूसरा नियम है आपका, जैसे कि किसी परिपथ या कुंडली में प्रेरित विद्युत वाहक बल का परिमाण फ्लक्स परिवर्तन की दर के अनुपाती होता है। अगला प्रश्न अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसे कि स्रोत से भार तक अधिकतम शक्ति स्थानांतरण कब होता है। राइट आंसर आपका हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर बी, जैसा कि जब स्रोत प्रतिरोध लोड प्रतिरोध के बराबर हो, ये इसका सही उत्तर होगा। यहाँ पर देख भी सकते हैं, फिर से एक बार बता देते हैं, स्रोत से भार पर भार का अधिकतम शक्ति स्थानांतरण तब होता है जब स्रोत प्रतिरोध लोड प्रतिरोध के बराबर होता है। अगला प्रश्न अगला प्रश्न हमारा दिया गया है जो कि किसी ज्या वक्री आगत देने पर तंत्र की प्रतिक्रिया डैश डैश प्रतिक्रिया कहलाती है, आवृत्ति सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न अगला प्रश्न आपका है जैसे कि निम्नलिखित में से कौन सा एक अवरोधक नहीं है। Right answer option number B graphite, ये इसका सही उत्तर है। चलिए बाकी सभी ये अवरोधक हैं, जैसे कि अभ्रक, प्लास्टिक, ये सभी इनमें विद्युत का चालन नहीं होता है। अगला है पॉलीविनाइल क्लोराइड एक डैश डैश बहुलक है। राइट आंसर ताप सुघट्य, ये इसका सही उत्तर है। जैसे कि पॉलीविनाइल क्लोराइड एक ताप प्रेरित बहुलक है, इसका उपयोग ऐसे स्थानों पर प्रायः किया जाता है जहां मजबूत रबर की आवश्यकता हो। यह वास्तव में एक मजबूत रबड़ की श्रेणी में शामिल किया जाता है। अगला है निम्नलिखित में से कौन सा एक विद्युत का चालक नहीं है? ये हीरा नहीं है, बाकी प्लेटिनम, चांदी, सोना ये सभी विद्युत के चालक हैं। <coughs> सॉरी दोस्तों। अगला प्रश्न की तरफ देखते हैं जो कि बाकी आप सभी लोग जानते होंगे चालक कुचालक के बारे में। उच्च वोल्टता वाले केबलों में रोधन हेतु समानता साधारणतः प्रयुक्त पदार्थ डैश डैश है। सही उत्तर है जो कि यहाँ पर हम आपको बता दें आपका राइट आंसर हो जाएगा जैसा कि टेफ्लॉन, इसका सही उत्तर होगा option number A right answer है। जैसा कि उच्च वोल्टता वाले केबलों में रोधन हेतु अंतर्भरित कागज पेरीफेरिन पेपर पदार्थ प्रयुक्त किया जाता है। ज्ञात रहे विद्युत रोधी आमतौर पर कुचालक को ही कहा जाता है। अगला है निम्न में से कौन सी सामग्री एक विद्युत रोधी नहीं है? Right answer option number A, germanium एक विद्युत रोधी नहीं है, बाकी रबर, अभ्रक, कांच ये सभी विद्युत रोधी होते हैं। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न जाने से पहले इसकी पूरी व्याख्या देख लेते हैं। जर्मेनियम विद्युत रोधी पदार्थ कुचालक नहीं है, यह एक अर्धचालक है जिसका ताप गुणांक ऋणात्मक तथा परमाणु क्रमांक चौदह होता है तथा इसके बाह्यतम कोश में उपस्थित इलेक्ट्रॉन की संख्या चार होती है। विकल्प में प्रयुक्त अभ्रक विद्युत का तो कुचालक है, परंतु सभी ताप का सुचालक हैं। साथ ही कांच तथा रबर कुचालक की श्रेणी में शामिल किए जाते हैं। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा इंसुलेट सामग्री केवल टिन तथा टिन वाले तांबे के कंडक्टर के साथ उपयोग की जाती है? सही उत्तर जो कि वल्कनाइज्ड इंडिया रबर, ये इसका सही उत्तर है। वल्कनाइज्ड इंडिया रबर की प्रमुख कमी यह है कि सल्फर तेजी से कॉपर के साथ प्रतिक्रिया करता है, इसलिए वी I R यानी टिंड कॉपर के लिए उपयोग में ली जाती है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, भारतीय विद्युत नियम उन्नीस सौ छप्पन के अनुसार आपूर्तिकर्ता को उपभोक्ता द्वारा उपयोग करने के लिए डेड डैश को उसके परिसर में उपलब्ध करवाना तथा उसका रख रखाव करना चाहिए। सही उत्तर आपका है जो कि भूमिगत टर्मिनल यानी अर्थेड टर्मिनल, ये इसका सही उत्तर होगा। देखते हैं, भारतीय विद्युत नियम उन्नीस सौ छप्पन के अनुसार आपूर्तिकर्ता को उपभोक्ता द्वारा प्रयोग करने के लिए भूसंपर्कित टर्मिनल को उसके परिसर में उपलब्ध करवाना तथा रख रखाव करना चाहिए। विद्युत झटकों के खतरों से खतरों से सुरक्षा अर्थिंग की जाती है। भारतीय विद्युत नियम से उन्नीस सौ छप्पन में बत्तीस, इकसठ, बासठ, सड़सठ, उनहत्तर, अट्ठासी व नब्बे उपनियम इसके लिए प्रभावी हैं। अगला है, न्यूट्रल पॉइंट को अर्थ इलेक्ट्रोड से जोड़ने वाली कंडक्टर तार को कहते हैं। सही उत्तर अर्थ सप्लाई, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न, अर्थ इलेक्ट्रोड की जुड़ी तार को डेड डैश कहा जाता है, ये इसका सही उत्तर होगा। Option number A earth lead, ये इसका राइट आंसर है। चलिए पूरी जानकारी हम पर देख लेते हैं। अर्थ कंडक्टर किसे कहते हैं? जैसे कि अर्थिंग के दो भागों को एक चालक द्वारा संयोजित किया जाता है, जिसमें जिसमें से दोष की स्थिति में प्रदोष द्वारा प्रदोष धारा प्रवाहित होती है, अर्धचालक कहलाता है। अर्थ इलेक्ट्रोड धातु का एक पाइप या अन्य चालक जो भारतीय विद्युत नियमों के अनुरूप हो एवं जिसे पृथ्वी से दबा दिया जाता है, अर्थ इलेक्ट्रोड कहलाता है। अगला है, जमीन में आपूर्ति प्रणाली के गैर करंट ले जाने वाले भागों को जोड़ने को डेड डैश के रूप में जाना जाता है, अर्थिंग, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए पूरी जानकारी यहाँ पर हम आपको बताते हैं, जैसे कि अर्थिंग किसे कहते हैं। पृथ्वी को पृथ्वी का वोल्टेज शून्य माना जाता है, इसलिए किसी भी वैद्युतिक साधन को पृथ्वी से जोड़ देने पर उसका वोल्टेज भी शून्य हो जाता है। किसी तांबे या जीआई की प्लेट को पृथ्वी के अंदर दो दशमलव पाँच या तीन मीटर नीचे अथवा नमी तक लगा देने को अर्थिंग कहते हैं। इसका वोल्टेज शून्य होता है और इससे संपर्क में आने वाले सभी विद्युत विद्युतीय साधनों का भी वोल्टेज शून्य हो जाता है। अर्थिंग का उपयोग मानव विद्युत झटकों से बचाना तथा आग के खतरों को टालना होता है। अगला प्रश्न, इंडक्शन हीटिंग करंट पेनिट्रेशन की गहराई किसके अनुपातिक है? सही उत्तर आपका है जो कि ऑप्शन नंबर बी एक बटे रूट में एफ, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि फिर से एक बार बताते हैं, इंडक्शन हीटिंग करंट में पेनिट्रेशन की इकाई एक बटे बटे रूट एफ अनुपातिक है, जो कि एफ आपको आवृत्ति को प्रदर्शित करती है। इसका मात्रक हर्ट्ज होता है। इंडक्शन हीटिंग का प्रकार प्रत्यावर्ती धारा से संबंधित है। अगला, किसी उपभोक्ता के घर लगे निम्नलिखित में से किस विद्युत उपकरण के द्वारा सबसे अधिक भार लोड उत्पन्न होता है? सही उत्तर जो कि हॉट प्लेट, ये इसका राइट आंसर होगा। निम्नलिखित में से कौन सा ब्रेड टेस्टिंग जोन तापमान है? राइट आंसर 260 डिग्री सेल्सियस, ये इसका सही उत्तर होगा। माइक्रोवेव ओवन का कौन सा भाग माइक्रोवेव उत्पन्न करता है? मैग्नेट्रोन, ये इसका सही उत्तर होगा। इसका उपयोग माइक्रोवेव ओवन एवं रडार के विभिन्न रूपों में प्रयुक्त करते हैं। इनकी किरणों की खोज अट्ठासी अठारह सौ अट्ठासी ईस्वी में की गई थी। इलेक्ट्रो इलेक्ट्रो मतलब इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस ओवन का उपयोग किसके लिए किया जाता है? सही उत्तर आपका है जो कि धातु की इनीलिंग, धातु के दृढ़ीकरण, मिट्टी के बर्तन का सूखना, जड़े हुए तार के एनामिल्ड, यानी ऑप्शन नंबर ई, ये सभी इसका सही उत्तर होगा। चलिए फिर से एक बार बता देते हैं ताकि आपको पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। इलेक्ट्रिक रेजिस्टेंस ओवन का उपयोग मिट्टी के बर्तनों को सुखाने और पकाने, वार्निश कोटिंग्स को सुखाने और सिंथेटिक सामग्री और धातुओं को मजबूत और सख्त करने तथा धातुओं के इनीलिंग तथा टेम्परिंग इत्यादि करने में किया जाता है। अगला है, माइक्रोवेव ओवन में विडोलक मोटर का कार्य क्या है? सही उत्तर आपका है जो कि यहाँ पर हम आपको बता देते हैं, जैसा कि ऑप्शन नंबर डी विद्युत चुम्बकीय ऊर्जा को परिक्रमित और परावर्तित करना, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए देखते हैं यहाँ पर जो कि आपका पूरी व्याख्या दी गई है। माइक्रोवेव ओवन में विडोलक मोटर का प्रमुख कार्य विद्युत चुम्बकीय ऊर्जा को पर, परिक्रमित और परिवर्तित करता है। यह ओवन मुख्यतः दो प्रकार के होते हैं, जैसे कि हीटिंग एलिमेंट ओवन तथा माइक्रोवेव ओवन ज्ञात हैं। माइक्रोवेव ओवन में हीटिंग एलिमेंट का प्रयोग नहीं होता है। इसमें फ्रीक्वेंसी वाली विद्युत चुम्बकीय तरंगों के द्वारा ऊष्मा ऊष्मा क्रिया संपन्न होती है। साथ ही यह भी ज्ञात रहे कि इस प्रकार के ओवन में धात्विक बर्तन चालकों का प्रयोग नहीं किया जाता है। अगला है अगला है हमारा जो कि दिया गया है, फॉरवर्ड बायसिंग में पी टर्मिनल सकारात्मक छोर पॉजिटिव से जुड़ा हुआ है और एन टर्मिनल डैश डैश से जुड़ा हुआ है। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि ऑप्शन नंबर यहाँ पर हम आपको बता दें ऋण छोर से जुड़ा हुआ है, ये इसका राइट आंसर होगा। जैसा कि अग्र अभिनत यानी फॉरवर्ड फॉरवर्ड बायस में पी टर्मिनल बैटरी के धनात्मक सिरे से जुड़ा होता है और एन टर्मिनल बैटरी के ऋणात्मक क्षेत्र से जुड़ा होता है। अगला प्रश्न, एक पीएन प्रकार के पदार्थ में जब त्रिसंयोजक तत्व एक अशुद्धि को मिलाया जाता है तो एक घाटे का इलेक्ट्रॉन उत्पन्न होता है। इस घाटे वाले इलेक्ट्रॉन को कहा जाता है छेद कहते हैं। सही उत्तर है। चलिए देख लेते हैं पूरी जानकारी। जब एक अर्धचालक सिलिकॉन या जर्मेनियम पदार्थ में त्रिसंयोजिक पदार्थ बोरान, एल्युमिनियम, गैलियम, इंडियम की डोपिंग कराई जाती है तो इसमें सहसंयोजक बंध बनते हैं तथा उसमें एक स्थान एक स्थान खाली रह जाता है। यह खाली स्थान छेद यानी होल कहलाता है। होल धनात्मक आवेशित होता है तथा अपने आसपास वाले इलेक्ट्रॉन को आकर्षित करने की क्षमता रखता है। इस प्रकार इस प्रकार बने हुए इलेक्ट्रॉन मतलब क्रिस्टल को पी टाइप क्रिस्टल कहा जाता है। अगला प्रश्न, व्यावसायिक रूप से उपलब्ध सोलर पैनल में इस्तेमाल होने वाली सबसे सामान्य सोलर सेल का निर्माण निम्नलिखित में से किस तत्व से किया जाता है? सही उत्तर सिलिकॉन, ये इसका सही उत्तर होगा। चलिए अगला प्रश्न, आप अगले प्रश्न जाने से पहले इसकी व्याख्या देख लेते हैं। व्यावसायिक रूप से सोलर पैनल में इस्तेमाल होने वाले सबसे सामान्य सोलर सेल का निर्माण किया जाता है सिलिकॉन द्वारा किया जाता है। सिलिकॉन एक शुद्ध अर्धचालक है। सिलिकॉन का प्रयोग जर्मेनियम की अपेक्षा अधिक किया जाता है। सोलर सेल एक फोटोवोल्टेइक यंत्र है। सिलिकॉन की का कार्यकारी तापमान अधिकतम लगभग 180 से लेकर 200 डिग्री सेल्सियस तक होता है, जबकि जर्मेनियम का अधिकतम कार्यकारी तापमान 80 से 85 डिग्री सेल्सियस तक होता है। अगला है, ए डब्ल्यू जी का विस्तार क्या है? राइट आंसर जो कि अमेरिकन वायर गेज होता है, हमने अभी आपको बताया था। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि इस प्रकार का ए डब्ल्यू जी संख्या चालक के आकार को दर्शाती है, इस संख्या को संबंध में कौन सा सही है? राइट आंसर आपका है जो कि जितनी छोटी संख्या उतना बड़ा व्यास, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा एक <coughs> वैध जिसके लिए बिजली के केबल व्यावसायिक रूप से निर्मित होते हैं? सही उत्तर आपका है जो कि दो सौ तीस बट्टे दो सौ तीस से चार सौ वोल्ट, ये इसका सही उत्तर होगा। अगला है, वोल्टेज ग्रेडिंग के अनुसार एक दो सौ इक्यावन वोल्ट से लेकर 650 वोल्ट के बीच वोल्टेज रेंज क्या कहलाती है? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि मध्यम वोल्टेज, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि यहाँ पर पूरी वोल्टेज के बारे में देख लेते हैं, इनकी प्रास यानी इनकी रेंज कितनी होती है, ये सारी जानकारी आपको यहाँ पर बता देते हैं। निम्न वोल्टेज में दो जीरो से लेकर 250 वोल्टेज, मध्यम वोल्टेज में 250 वोल्टेज से लेकर 650 वोल्टेज, उच्च वोल्टेज में 650 से लेकर 33 किलो वोल्ट, उच्च एक्स्ट्रा उच्च मतलब एक्स्ट्रा उच्च वोल्टेज में आपका 33 किलो वोल्ट से लेकर 132 किलो वोल्ट और सुपर उच्च वोल्टेज में आपका 132 किलो वोल्ट से ज़्यादा ऊपर, यानी इसका सही व्याख्या थी। अगला है, विद्युत हीटर, सोल्डरिंग आयरन, प्रशीतन आदि के लिए डेड डैश को प्राथमिकता दी जाती है। कवर के कवर से कवर किए गए लचीले तार, ये इसका सही उत्तर होगा। इसकी पूरी व्याख्या देख लेते हैं। विद्युत हीटर, सोल्डरिंग आयरन, प्रशीतन तारों के लिए सुरक्षा कवर कपास के प्रदान करता है और विद्युत हीटर में हीटिंग एलिमेंट के रूप में नाइक्रोम का प्रयोग होता है। यह नाइक्रोम निकिल तथा क्रोमियम का बना होता है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है, फोटो फोटोलिथोग्राफिक और मास्किंग की तकनीकी का प्रयोग ट्रांजिस्टर का निर्माण के लिए डेड डैश में किया जाता है। सही उत्तर आपका है विसरण जंक्शन विधि, ये इसका सही उत्तर है। फोटोलिथोग्राफिक और मास्किंग की तकनीकी का प्रयोग ट्रांजिस्टर के निर्माण में विसरण जंक्शन विधि से किया जाता है। अगला प्रश्न, मूल आधार एनपीएन ट्रांजिस्टर सर्किट में धारा लाभ अल्फा का मूल्य डैश डैश है। सही उत्तर इकाई से कम, ये इसका सही उत्तर होगा। यहाँ पर पूरी जानकारी आप देख सकते हैं जो कि यहाँ पर पूरा दिया गया है। चलिए हम अगले प्रश्न पर चलते हैं, आप इसे स्क्रीनशॉट लेकर देख सकते हैं। अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि एक ट्रांजिस्टर है। सही उत्तर आपका है जो कि एक ट्रांजिस्टर आपका है ऑप्शन नंबर बी उच्च धारा उपकरण, ये इसका सही उत्तर है। जैसा कि ट्रांजिस्टर एक अर्धचालक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण है, यह उच्च धारा और कम वोल्टेज उपकरण है जो कम धारा और कम वोल्टेज पर इलेक्ट्रॉनिक सिग्नल और विद्युत शक्ति को स्विच या एम्पलीफाई करने के लिए किया जाता है। अगला प्रश्न, वह एकमात्र वायरिंग जो छत के सबसे छोटे रूट से की जाती है और कम समकोण मोड़ों की आवश्यकता होती है डेड डैश कहलाती है। सही उत्तर आपका है जो कि यहाँ पर कंड्यूट सरफेस वायरिंग, ये इसका सही उत्तर है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा इलेक्ट्रिक वायरिंग का प्रकार नहीं है? राइट आंसर आपका है जो कि खुली वायरिंग, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है जो कि आकृति में किस प्रकार की तार की स्थापन प्रणाली को दर्शाया जाता है? क्लिट तार स्थापन, ये इसका सही उत्तर है।
जैसा कि यहाँ पर क्लिट तार की स्थापना की गई है, क्लिट वास्तव में एक अस्थायी प्रकार की वायरिंग होती है जो कि किसी शुष्क या जांच की अस्थायी निर्माण में प्रयुक्त होती है। इसकी स्थापना लागत अन्य मुकाबलों से बहुत कम रहती है। अगला है, इनमें से कौन सा बत्ता यानी बैटन तार का स्थापन लाभ नहीं है, मतलब लाभ है? राइट आंसर आपका है, सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्षरण धारा की कम संभावना, ये इसका सही उत्तर है। जैसा कि क्षरण धारा की कम संभावना बैटन तार स्थापना का प्रमुख लाभ है। बैटन सामान्यतः लकड़ी के बने होते हैं, अतः इनका जीवन काल अपेक्षाकृत कम होता है। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सी तार स्थापन प्रणाली घरेलू तौर घरेलू और वाणिज्यिक स्थापनों परिस्थापनों के लिए सबसे अच्छी है? सही उत्तर कंड्यूट तार स्थापन, ये इसका सही उत्तर है। जैसा कि कंड्यूट तार स्थापन प्रणाली घरेलू और वाणिज्यिक परिस्थानों के लिए सबसे अच्छी होती है। कंड्यूट वायरिंग को वास्तव में भवन के निर्माण में समानता प्रतिस्थापित करते हैं, जिसे छिपी वायरिंग भी कहते हैं। अगला है, इलेक्ट्रिक इंक्यूबेटरों का उपयोग डैश डैश में होता है। सही उत्तर पोल्ट्री फार्म में करते हैं, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, सिलिकॉन नियंत्रित दृष्टिकारी एक डैश डैश परत उपकरण है। सही उत्तर आपका है जो कि यहाँ पर चार इसका सही उत्तर होगा। यहाँ पर पूरी जानकारी देखते हैं जो कि सिलिकॉन एक नियंत्रित दृष्टिकारी एक चार परत उपकरण है। सिलिकॉन एक तीन टर्मिनल एवं चार परत युक्ति होती है। यह एक सस्ती नियंत्रण उपकरण होता है। अगला प्रश्न, निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक द्विदिशिक उपकरण है? सही उत्तर आपका है ट्रायक, ये इसका राइट आंसर है। जैसा कि ट्रायक के बारे में पूरी जानकारी देखते हैं, ट्रायक एक द्विदिशिक उपकरण है, ये सभी एक दिशी एक दिशी है। जैसे कि ट्रायक में दो एससीआर एंटी पैरेलल जुड़े होते हैं, यह एक तीन टर्मिनल युक्ति होती है। एससीआर यह एक डीसी स्विच है। एससीआर का प्रयोग हाफ वेव रेक्टिफायर तथा फुल वेव रेक्टिफायर में कंट्रोल रेक्टिफायर की तरह कार्य करते हैं। सामान्य रूप से यह एक डीसी स्विच होता है। अगला है आपका पॉइंट जो कि यह तीन टर्मिनल युक्ति होती है, इसमें चार परत होते हैं। और डायोड के बारे में देखते हैं, यह एसी और एसी को डीसी में बदलता है, इसमें दो टर्मिनल और दो परत युक्ति होती है। अगला प्रश्न, सही विकल्प का चयन करना इसमें जैसे कि मॉसफेट एक ध्रुवीय वोल्टता नियंत्रित और तीन टर्मिनल उपकरण है, ये आप जरूर याद रखें। अगला प्रश्न, दिक् परिवर्तन से धारा, दिक् परिवर्तन से जाने वाली कुंडली में स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल को क्या कहा जाता है? राइट आंसर आपका है जो कि प्रतिघाती वोल्टता, ये इसका सही उत्तर है। जैसा कि दिक् परिवर्तन से जाने वाली कुंडली में स्वप्रेरित विद्युत वाहक बल को प्रतिघाती वोल्टता कहते हैं। दिक् परिवर्तन एसी को डीसी एवं डीसी को एसी में बदलता है। दिक् परिवर्तन हाइड्रॉन कॉपर का बना होता है जो एक मैकेनिकल कन्वर्टर होता है। अगला है, एक पोल से दूसरे पोल के प्रभाव से गुजरने पर आर्मेचर के करंट को परिवर्तन को डैश डैश कहा जाता है। सही उत्तर जो कि कम्यूटेशन कहते हैं, ये इसका सही उत्तर होगा। कम्यूटेशन वह प्रक्रिया है जिसमें मशीन की आर्मेचर वाइंडिंग में उत्पन्न प्रत्यावर्ती धारा को कम्यूटेटर और स्थिर ब्रश के माध्यम से जाने के बाद प्रत्यक्ष धारा में परिवर्तित किया जाता है। अगला है, एक एसी मतलब एक डीसी जनरेटर, एक डीसी जनरेटर में डैश डैश का कार्य आर्मेचर कंडक्टर विद्युत धारा के संचय को सुविधाजनक बनाना है। सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर कम्यूटेटर, ये इसका सही उत्तर होगा। पूरी जानकारी देखते हैं जो कि एक डीसी जनरेटर में कम्यूटेटर का कार्य आर्मेचर कंडक्टर से विद्युत धारा संचय को सुविधाजनक बनाना होता है। डीसी जनरेटर में कम्यूटेटर प्रत्यावर्ती एसी को डिस्ट धारा में बदलता है, अतः इसे मैकेनिकल रेक्टिफायर भी कहते हैं। अगला प्रश्न, खंडित वलय बनाने में निम्नलिखित में से कौन सा पदार्थ उपयोग किया जाता है? तांबे का प्रयोग करते हैं, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसा कि देख लेते हैं यहाँ पर डीसी जनरेटर में आउटपुट विद्युत वाहक बल प्राप्त करने हेतु दो विधियां प्रयुक्त की जाती हैं, जिसमें दिष्ट धारा जनित्र हेतु स्लिप्ड रिंग का प्रयोग में ली जाती है। इनका समूह कम्यूटेटर कहलाता है, जो वृत्ताकार आकार का होता है एवं हार्ड ट्रॉन तांबे की मोटी पत्तियों को बैकेलाइट पर बैकेलाइट करके कस दिया जाता है और पत्तियों के बीच रिक्त स्थान होता है जिसमें अभ्रक भर दिया जाता है। इसका प्रमुख कार्य विद्युत वाहक बल को डीसी के रूप में बाह्य परिपथ को प्रदान करना होता है। अगला प्रश्न, एक अगर एक जनित्र के ब्रश होल्डर को रॉकर से विद्युत रोधित नहीं किया जाए तो क्या होगा? सही उत्तर आपका है जो कि ऑप्शन नंबर डी, यंत्र में कम्यूटेटर पर भारी स्पार्किंग होगी, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि अगर एक जनित्र ब्रश होल्डर को रॉकर से विद्युत रोधी नहीं किया जाता तो यंत्र में कम्यूटेटर पर भारी स्पार्किंग होगी और रॉकर एक छल्ले के आकार की एक प्लेट होती है। अगला प्रश्न, डीसी जनरेटर में फील्ड वाइंडिंग बनी होती है, ताम्र से बनी होती है, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि यहाँ पर देखते हैं डीसी जनरेटर डीसी जनरेटर की फील्ड वाइंडिंग ताम्र से बनी होती है। फील्ड वाइंडिंग स्टेटर के आंतरिक भाग में लगे पोल्स के ऊपर स्थापित किया जाता है, जो सुपर इनेमल कॉपर का होता है। क्षेत्र कुंडलन यानी फील्ड वाइंडिंग बनाने में प्रयुक्त तार की मोटाई डीसी जनरेटर पर निर्भर करता है और फील्ड वाइंडिंग को उत्तेजन कुंडलन भी कहते हैं। अगला प्रश्न, डीसी जनरेटर पर लौ हानि के प्रभाव से होती है। सही उत्तर आपका दक्षता की हानि, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि डीसी जनरेटर पर लौ हानि का प्रभाव लॉसेस ऑफ इफिशियंसी से है। हानि बढ़ाने पर किसी भी मशीन की दक्षता कम होती है। जैसे कि दक्षता बराबर इनपुट माइनस हानि अपान इनपुट, ये इसका पूरी व्याख्या थी। अगला प्रश्न, ध्रुव फ्लक्स को स्थिर रखते हुए यदि डीसी शंट जनित्र की चाल दुगुनी कर दी जाए तो उत्पन्न विद्युत वाहक बल क्या होगा? सही उत्तर आपका हो जाएगा जो कि यहाँ पर ऑप्शन नंबर ए दुगना हो जाएगा, ये इसका सही उत्तर है, जैसा कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। अगला प्रश्न, डीसी मोटर का टॉर्क किसके समानुपाती होता है? सही उत्तर आपका है जो कि यहाँ पर हम आपको बता दें option number C field flux और आर्मेचर करंट, ये इसका सही उत्तर है। जैसा कि यहाँ पर देख सकते हैं डीसी मोटर का टॉर्क फील्ड फ्लक्स और आर्मेचर धारा के गुणनफल के समानुपाती होता है, जो कि यहाँ पर दिया गया है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न हमारा दिया गया है जो कि यहाँ पर आप देख सकते हैं, जैसा कि अगर किसी डीसी मोटर के बैक ईएमएफ और रफ्तार को दुगना कर दिया जाए तो मोटर से उत्पन्न होने वाला टॉर्क क्या होगा? एक समान रहेगा, ये इसका सही उत्तर होगा। जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर दुगना करेंगे, नीचे भी दुगना करेंगे तो यहाँ पर आपस में कट जाएंगे तो वही समान रहेगा। अगला प्रश्न, डीसी मोटर में बल आघूर्ण फ्लक्स तथा धारा के डैश डैश मान के गुणनफल के समानुपाती होते हैं। सही उत्तर चुंबकीय संतृप्ति बिंदु, ये इसका सही उत्तर होगा। डीसी मोटर में बल आघूर्ण फ्लक्स तथा धारा के चुंबकीय संतृप्ति बिंदु मान के गुणनफल के समानुपाती होते हैं। अगला है, कॉइल में इससे जुड़े स्वयं में फ्लक्स में परिवर्तन के कारण प्रेरित ईएमएफ को क्या कहा जाता है? राइट आंसर जो कि स्वप्रेरित ईएमएफ, ये इसका सही उत्तर है। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न, जब क्षेत्र प्रतिरोध 200 ओम है और आर्मेचर प्रतिरोध 2 ओम है, सप्लाई वोल्टेज 100 वोल्ट है तथा गति इसकी 50 आरपीएम मतलब 500 आरपीएम है, तब डीसी शंट मोटर की सप्लाई धारा का पता लगाइए। पस ईएमएफ जीरो दशमलव एक आठ वोल्ट है तो कितनी है इसकी गति, यानी इसकी धारा कितनी है। फार्मूला आपका होता है सिंपल सा, जैसे कि यहाँ पर हम आपको बता दें विद्युत वाहक बल बराबर V minus I A into R A, यानी वोल्टेज माइनस आर्मेचर धारा इंटू आर्मेचर प्रतिरोध। यहाँ पर पहले हमें शंट निकालना है, शंट निकालने के बाद फिर दोनों को जोड़ देंगे, जो कि यहाँ पर देख सकते हैं इस फार्मूले पर मान रखेंगे, पूरा मान, पूरा मान रखने के बाद यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर आ जाएगी शंट धारा आपकी आ जाएगी जीरो दशमलव पाँच एम्पियर। फिर यहाँ पर टोटल जोड़ देंगे दोनों को, यहाँ पर पाँच दशमलव पाँच एम्पियर इसका सही उत्तर हो जाएगा लोड धारा, जो कि ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। उम्मीद आपको समझ में आया होगा। अगला प्रश्न, अगला प्रश्न आपका दिया गया है जो कि यहाँ पर देख सकते हैं, डेड डैश मोटर की गति व्यवहारिक रूप से स्थिर है। सही उत्तर आपका है जो कि यहाँ पर शंट मोटर, इसकी गति स्थिर होती है, ये इसका सही उत्तर है। जैसे कि शंट मोटर की गति व्यवहारिक रूप से स्थिर होती है, इसका उपयोग स्थिर गति कार्यों के लिए किया जाता है, जैसे कि खरीद खराद मशीन, पानी के पंप, कपड़े तथा कागज की मिल इत्यादि में करते हैं। जहाँ पर उच्च प्रारंभिक बलाघूर्ण की आवश्यकता होती है वहाँ पर सीरीज मोटर का प्रयोग किया जाता है, जैसे वैद्युत आकर्षण, ट्राम मार्ग, हाईएस्ट लिफ्ट इत्यादि में जहाँ पर अकस्मात यांत्रिक लोड हो वहाँ पर करते हैं। अगला है, स्विनबर्न परीक्षण में डीसी मोटर को डेड डैश पर संचालित करते हैं, नो लोड पर संचालित करते हैं, राइट आंसर है। स्विनबर्न परीक्षा पर डीसी मोटर को नो लोड पर संचालित किया जाता है या शंट और कंपाउंड मोटर में नो लोड हानियों पर यानी कोर लॉसेस पता लगाने के लिए किया जाता है। अगला है, एक डीसी सीरीज मोटर की दक्षता निर्धारित करने के लिए स्विनबर्न विधि का उपयोग नहीं किया जाता किया जा सकता क्योंकि सही उत्तर बिना लोड पर सीरीज मोटर को चलाने की सलाह नहीं दी जाती है, ये इसका सही उत्तर है। एक डीसी सीरीज मोटर की दक्षता नियंत्रित करने के लिए स्विनबर्न विधि का उपयोग नहीं किया जाता है किया जा सकता क्योंकि बिना लोड पर सीरीज मोटर को चलाने की सलाह नहीं दी जाती क्योंकि इसकी स्थिति में गति अनंत हो जाती है। अगला प्रश्न, हम डीसी मोटर पर स्विनबर्न परीक्षण क्यों नहीं करते हैं? सही उत्तर नो लोड पर आर्मेचर करंट कम होता है, ये इसका सही उत्तर है। स्विनबर्न परीक्षण पर नो लोड पर किया जाता है, परंतु डीसी सीरीज मोटर की चाल नो लोड पर असामान्य रूप से उच्च हो जाती है और अतः यह परीक्षण डीसी मोटर पर नहीं किया जाता है। अगला प्रश्न, ब्रेकिंग सिस्टम का नाम बताइए जिस जिसमें आपूर्ति के टर्मिनल को उल्टा कर दिया जाए ताकि जनरेटर टॉर्क उलट जाए और मोटर सामान्य घुमाव का प्रतिरोध करे, या इसका सही उत्तर होगा प्लगिंग टाइप ब्रेकिंग, ये इसका राइट आंसर है। इस विधि इस विधि में मोटर के आपूर्ति टर्मिनल को उल्टा कर दिया जाता है जिससे कि विपरीत दिशा में बलाघूर्ण उत्पन्न करता है और मोटर समान घुमाव का विरोध करती है। अगला प्रश्न, डीसी मशीन के ब्रेक टेस्ट में आउटपुट टॉर्क इस प्रकार दिया जाता है। सही उत्तर नौ दशमलव आठ एक S one minus S two गुणे आर, ये इसका सही उत्तर है। अगला है, डीसी मशीन के प्रत्यक्ष परीक्षण का उपकरण उदाहरण क्या है? सही उत्तर ब्रेक टेस्ट, ये इसका राइट आंसर है।